लेटेस्ट अपडेट्स के लिए अल्टरा चनल्स को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें लेटेस्ट अल्स के लिए सकति एल्टरा चनल्स के लिए लिए सब्सक्राइब करें हम कब तक इस लाश्का बोज उठाते रहेंगे ये क्या कह रही हो शुष्मा मा सुन लेगी शरीर के सारे हिसों ने काम करना छोड़ दिया है फिर भी ये बुढ़िया दुनिया छोड़ के जाने के लिए राजी नहीं है शुष्मा शुष्मा प्लीज शुष्मा बच दोड़ कि रहें लुष्मा बच लो शुष्मा वाँ कर अरा कर दो दान चाह कर दो कर दो झाल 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 इंस्पेक्टर सिधार्त का फोन आया था पूछ रहे थे कि पोस्त मॉट्रम के रिपोर्ट तयार हुआ है नहीं उनसे कहना क्या के लेकर जाये मा प्रश्टां के लिके चेल जीचा जी वह टो क्या यह पर सांड चेड्म आ यहां इनकों कि यहां रिश्टा प्रेक्टिस अंगेएं आयी के रिख्राइब्ड पतानी जीजू क्या पतानी डॉक्टर अब मजाएगा जब दीदीगी डाट पड़ेगी आपने आपको बहुत बड़ा डॉक्टर समझते हैं येज दी डॉक्टर रमा बॉक्टर हो तो क्या भाः ओँ जे समय आष्ट लॉष्यित गड़ी नहीं है कुछ दोंबने तुम्ही कोई ठीट नहीं नहीं है I like I'll अब में क्या कर रहा है वाम्थ to के बढूरे मुणने यदियों करना और करना थे बागां होगा है हैहिव선 क्या है मैंने कलेあ equality प्रेजिदीurstmy जन्य नंब कर दो ख़ूज कभिवाय Concern विंपार वाला है मैंने कहाँ क्य। वेन्दो मिने जी यारी जारी क्या है बैसाफाइश अटा, अटाया भी अटाय। वाव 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 एक ुच्ही मял करके ऐतने की यह पर पिन क्रिम लगता। वह पूस्थ еро met कि अचलि तुछ अच्छा लगता है तुमारो काम नहीं है यह जान ना फिल छॉज खड़ेंef क्या िद्वाठे का में? रोके, Sorry. क्या लाइये? इकाछे पइसा लियाओ, इकाछे लियाओ. वन्हीं, आतेको. राव, यह लियाओ? इडाव को घर्षे चरिशा क्या ना? जी. हाँ जोड़ बीघिड की शेटे शर्टे शर्ट दो लेख भुटष्ट वाँ भुट भुटष्ट यह राद अड़न वेड़न यह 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 जो चांग्या अटो कद्यादिया वस्धिया फिर र duż्वू जाने को कुछचछ अग्यूव वद वी गहां यहग्या अधोड़न ज लड़की पे हाथ हिजरी उठाते हैं और शकल से तो हिजरा तो लगता नहीं हाँ बिगड़ावा ज़रूर लगता है मर्द बनता है साले एक फटका पड़ेगा ना तो तेरी सारी मर्दान की धारी की धारी रह जाएगी संजा जलवर जा जलवर है वर भगता पतान की धारी जए ना जलवर Emmett को यार वर रारी नारीा जलवर जली के धारी है के दॉथर झाले है Cरते हैं । बर रारी हैं वर लब झारंशचरी हैं भारं की कि बिएको ये अल्सटुबग本?, नारी मेरें हैं वह वह है तो एक यह डर्वाजे की अंडर बोगदा करदी यह तुमको कुष्टिक हेलने कर इतना ही सवक एक तो मेंदान में जाऊ ना तो इसका खर्चा को देगा इसका निकाला ने तो पुलिस को बुला कर तुमको छे महीने तक का फांसे का सजा कर वाएगा अचा हां तुम खुड पुलिस वाला है पहले से बोलना मंगता है ने दिख रहा है जाब डूसरा काट भी टोड डालो वो क्या अपके रिशिदार थे शटाप सिदार वो मुझे छेड रहे थे अब सुलिय में तुम्हें चेड़ेंगे नी तो क्या तुमारी आर्ती उतारेंगे तुदाद प्लीस मताग मत करो इंता देर से आयो उपर से आशिक ही सूच रही है अब जल्दी चलो दीदी और जीजू केक का इंताजार करते होंगे अरे बस बस डाइट क्या कर रहे है आज तो लिमिटी क्रॉस हो गई आज तुमारी पहली वेडिंग इनवरसरी है इसलिए नो लिमिट बियो पस भी कीचे शर्म नहीं आते आपको आप पहले ससूर है जो अपने दामाद को अपने हाथों से खराते हैं अरे हम ससूर दामाद लए बिते हैं दोस्त हैं दोस्त और दोस्तों के बीच में क्या शर्म में कि आर्थी की बात कर रहे हैं हमें तो अमन का शुक्रिया दा करना चाहिए कि उसले इस अपने एसिस्टेस जितरा ऑस्पितल में रख लिया है और ना पतादे ऐस लची का क्या हो कि carbonic उसने तो अपनी जिंदगी का फैसला कर लिया है, बस आप फेरों की जरुवत है मैं तो कहता हूँ आप जल्दी से उसकी और सिधात की शादी करा दीजी ताकि उन दोनों का चुप-चुप कर मिलना बंद हो जाए आप में आप तो आप आप पोस्तमॉर्टम की पात हॉस्पिटल में होती है बेड्रूम में नहीं है सब्सक्राइए या सौरी तो आप अप्पा से कह दू ना तो अब है बढ़ गई है जल्दी से शादी कर राती है जलो पापा तो मैरे इंतिसार कर रहा है बड़ी चीजिगा, बड़ी झाली और लोक के लिए नहाँ रहाँ बड़ीड और लोक के खाली के अराई इसकी रेचाँ कर दो में है जो कर दो आज जा कर दो ना जा नहीं जाना वह बोलता है आप साफ सफाई नहीं करेगा क्या मैं कर लूगे तुजा आज की रात आप हस्प्रेट वैप को हनीमुन की याद आजा करने का है आज आप दोनों की बोर्डिंग या डेवर्सरी है ना अग्रेचे परोबर बोली ना मैं साफ क्यों साफ पस पस बहुत बोलती है अब देखो ना मेम साफ अच्छा जाती है जाती है गुटनेट मेम साफ गुटनाइट नाइट अरे बबाबा इसे क्यों भेज दिया सारी सफाई कॉन करेगा मैं करूंगी तुम अभी अभी नहीं सुपह पहली वेडिंग अनिवस्ट्री है अब इसाफ दात को याद करेंगे और और रोमैंस करेंगे और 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 क्या सब यहीं हाल में कह दो चलो करेंगे अभी तो में को यहीं है वो दो यहीं है ए यहीं है बाहों में छुपालो मुझे इस कदर सासों में बसालो मुझे इस कदर मद होशियों का होनी दे असर तूटके बिखर जाओं कुछ ऐसा कर बाहों में छुपालो मुझे इस कदर सासों में बसालो मुझे इस कदर हाँ अब शुरू भी करोना होटों से तूँ पास आ जाओं मिलने दो सासों को तूँ धेर धेर ये परदा सरकने लगा इश्क का जोर तन पे दिखरने लगा बाहों में छुपालो मुझे इस कदर सासों में बसालो मुझे इस कदर हाँ बंद आँखों में तेरा एहसास है थोड़ी मा की तडप थोड़ी अभी प्यास है हलका हलका नशामन बहकने लगा तेरी बाहों में ये तन बहकने लगा बाहों में छुपालो मुझे इस कदर सासों में बसालो मुझे इस कदर इस कौन आगया चोड़ो हम दर्वाजा नहीं खोलेंगे तो चला जाएगा पता नहीं कौन है बार बार बिलबजा जा रहा है जो कोई भी है बिलबजा की परिशान होकर चला जाएगा पता है हमें फोन और मोबाइल के साथ डोरवल को भी बन कर देना चाहिए था हम देखो तो सही है कौन हो सकता है कोई इमर्जेंसी केस हो कोई प्राबलम में हो देख लेता हूँ कोई ज़रूरत नहीं है अरे बाबा एक बार देखी लेता हूँ कम से कम फिर कोई डिस्टरप तो नहीं करेगा लेकिन जो कोई भी हो उसे भाहर से भागा देना ओके डाले वैसाब दर्वाजा खुल गया है आपको घंटी बे जाना बद करो किसे मिलना है आपको अपी से मिलना है डॉक्टर अमन उससे कौन है आप एक फर्यादी अरे भाई फर्यादी हो तो किसी पुलिस्टेशन जाओ मेरे पास क्यों आए हो वो फर्याद आपी सुन सकते हैं आपके हॉस्पिटल में अविनाश नाम के आदमी की डेट बॉड़ी पहुँच चुकी है जिसका कल आप पोस्वार्टम करने वाले हैं इसमें कौन से नहीं बात है? आपको पोस्वार्टम की रिपोर्ट में वही लिखना है जो सच है देखिए मैंने कभी जूट का साथ नहीं दिया है और जो सच है मैं वही लिखूंगा सच्चा यह है कि उसकी मौज जहर देने से हुई है आपकी रिपोर्ट से उसे इंसाफ मिल जाएगा वैसे आप यह बताई कि आपका मरने वाले से क्या रिष्टा है वो मेरी जान पहचान वाला था डॉक्टर अरसों तक हम साथ रहे हैं मेरी बात को भोलना नहीं डॉक्टर वरना पश्ताओगे बहुत वश्ताओगे डॉक्टर अजीब आदमी था अजीब आदमी वो नहीं आप हैं तोफा आपको इंतिजार कर रहा है और आप वगभर बात कर रहे हैं तोफा कैसा तोफा तोफा यू है रुको निया निया रुको अमन तुम गुला खाओगे? नहीं करियोन बहाँ एक और इंटोला देना यह के बत्ते में जी है कुछ बाते ऐसी होती है जिन्हें तमी इस से समझाओ तो लोकों की समझ में नहीं आती यह मतलब मतलब ही तो समझाने आये हैं डॉक्टर अमन डॉक्टर अभी तुम हॉस्पिटल जाओगे वहाँ पोस्मॉटम करोगे स्वर्गिय अविनाश की एड़ बॉटी का लेकिन अज का पोस्मॉटम तुम्हारे लिए थोड़ा अलग होगा नया होगा यानि रिपोर्ट वो बनानी होगी जैसा हम चाहेंगे अच्छा समझ गया देखो मैं रिपोर्ट वही बनाता हूं जो सच होती है तुम पोस्मॉटम की सच्चाई अगर दिखाओगे तो हम तुम्हें मौत की सच्चाई दिखाएंगे पिस्तौल छोटा है कोली भी छोटी निकलेगी पर धमाका इतना बड़ा होगा के तुम्हारी खोपड़ी के खिद्रे उड़ जाएंगे फिर तुम्हारी डेट बॉड़ी का पोस्मॉटम कल कोई दूसरा डॉक्टर करेगा और हाँ यह बेमानी हम तुमसे फ्री में नहीं करवाएंगे यह पांच लाक रुपे हैं पांच लाक काम हो जाने के बाद बस पोस्मॉटम रिपोर्ट में थोड़ा यह लिखना होगा कि नैचुरल डेट थी मरने वाला अपनी मौत मरा है समझा अमन, कौन थे वो लो फोजो चो निया, चलो चलते हैं नहीं, बता ओना कौने वो लो उमसे क्या चाहते थे जुःढ़ी रिपोर्ट बनाऊना चाहते है चैनल से में रिपोर्ट गलत बनाऊगा अब चोड़ो भी अमन कहां तुम उस बात को लेकर बैट गए लेहा मुझे बार बार यही सोचके गुस्ता आ रहा है कि उनकी हिम्मत कैसे हुई जो मुझे धंकी देकर चले गए और और मैं कुछ ना कर सका कि मैंने फैसला कर लिया है कैसा फैसला कि मैं रिपोर्ट वही बनाऊंगा जो सच है और पैसे जाकर उनके मुह पे मारूंगा कि कल रात मेरे जाने के बाद पोस्ट मॉटम के लिए कोई बॉड़ी तो नहीं आई येस सर बॉड़ी नमर 322 अविनाश मलोटरा था और घर की फोन लाइन्स भी बिजी थी हम आपको कॉंटाक नहीं कर सके असर कोई आदमी आपकी कैबिन में आपका इंतसार कर रहा है मेरे मतलब मतलब कहान नहीं को ज्यादा लंब करने से लोग-बोर जाते हम बनारिक्ट क्लायमक्स मेर्लो की सुना देता हूं थे एलो कि नहें था हो सुन ये । अलो हूँAlok studioGend inexIS है तक्क टॉमन मेरा मेसेज मिला होगा पोस्ट मॉर्टम रिपोर्ट में थोड़ा हेर फेर करना है देखिए मैंने कहा ना आपको चीखते बहुत हो डॉक्तर और हां तुम्हारी बीबी बहुत चीखती है सुनोगे उसकी चीख आप अधिया थे मेरी मेरी पत्मी वहां कैसे यह पूछो की यह कैसे महमान बनके बैठा हूं तुम्हारी घर में लेकिन तुम्हारी बीबी ने पानी तक को नहीं पूछा कर मैं बैठाओं रिपोर्ट तईयार करके फोन कर देना ओके देखो तो मैं यह तो फिर किस तरह कर सकत तुम्हारी बीबी को गोली मार के मार दो गोली शूट हर लगया देखो तुम लोगों के साथ कोई दोस्मनी नहीं है लेकिन अगर तुमने कहना नहीं माना तो गोली तुमारी बीवी के बेजी में बुछ सकती है दॉक्तर सहाब लो साइन करके इस जंजट को हमेशा के लिए खतम कर दो क्योंकि मुझे उसे फोन करके सब बताना है जितनी देर लगाओगे उतनी देर तक तुमारी पत्नी पर अत्याचार होते रहेंगे लो वरी गुड वकिल साहब समझदार है तुमारा पती सिग्निचर करके उसने तुम्हे नए जीवन दे दिया यस सर् यह पोस्टमॉटम रिपोर्ट है इसकी एंट्री करके पुलिस वालों को दे दो ओकी सर् अविनाश की पोस्टम रिपोर्ट लेकिन उसका तो पोस्टम हो ऑई नहीं है दौक्टर तुमसे क्या मतलब तुमें जितना कहा गया तुम उतना हे करो जो जा के वाट बाई से कहो लिए पोस्टम के लिए बादी तब्यार करें पाई को प्राइब स्ट्रीजर अपारी अपारी अपता है क्या हो डॉक्टर अर्थी कल रात को लाश कब ले गए थी यह कोई नौ साड़े नौ बचे के करीब नौ बचे अगर इस की लाश यहां नौ बचे थी तो कल रात ये मेरे घर एक बचे कैसे आ सकता यहां थे खिखत मेरे ья डॉक्टर अमन्हां पारत के सिर्खता डारा करूंस कि अगरे भाटर करें ओगां चिर्खता है क्या है करा है is spaking का के नौ सेन क्याहिं अर्थास दूश्टार करें क्या बचेम चेले फिखता है वि चर्ट- ऑश्व कान पंढ़िया है आपको पेशेंट का खाल रखना ज़ा है यह सर् हेलो कोई है अब अबस ए फॉक जोल कोई है नवाजा खले प्लीस हेलो मेरे समझाने पर भी तुमारे पती को मेरी पास समझ में नहीं होई मुझे इंसाफ चाहिए जब तक मुझे इंसाफ नहीं मिलेगा मैं तुम लोगों का पीछा नहीं छोड़ूगा जीना हराम कर दूंगा मैं तुम लोगों का है यह वो वो मिला था मुझे वो कौन नहीं वो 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 आत्मी जो हमारे घर कल रात आया था हो मिझे लिफ में मिला अचीव अचीव से बाते कर रहा था वो ऐसी बाते क्यों कर रहा था उमने उसका क्या विगाड़ा है क्या नाइंसाफ ही है उसके साथ बोलो अमन बताओ ना यह कैसे हो सकता है क्या कैसे हो सकता है तुम कर दो मेरे साथ कर देखा वो सच है लेकिन देमाग कहता है कि मैं डॉक्टर हूं और मुझे ऐसी बातों पर भरोसा नहीं करना चाहिए बरोसा करना भी नहीं चाहिए मैं लेकिन आखों ने जो देखा उसे जुटलाए तो नहीं जा सकता ना इसी वज़े से तो मैं परश्यान हूं सच क्या है जो कल राथ हमने दर्वाजे पर देखा और आज तुम्हें लिफ्ट में देखा या फिर वो जो मैंने तुम्हें मौर्क में दिखाए था तोनों में से कोई एक बात ही सच हो सकती है पर जो कल हमने देखा वो क्या था आँखों का धोखा या सपना लेकिन तुम्हीं बोलो एक मरहवा इंसान गुवाला जिद्धा कैसे हो सकता है एक लाश जल फिर कैसे सकती है इसी सवाल के जवाब में तुम्हें उलज क्या होने हां कि क्या सपना है और क्या हकीकत क्या सुग्ति थिरे भा अे सकता है जひए जब कहीं जा रहां को सकता है जोलो ऑनला ही जे ख कौन? कौन है मा? यहां कर दो सिदाद? क्या कर दो सिदाद? क्यों? जर गई क्या? यहां कर दो सिदाद? बड़े बेडरूम वे इतने खूबसूरत बिस्टर पर तो के ली सोगी अजर आप दाद? यहां का दो नौटी वालवेस्ट नुटी क्या मुबारक हो बड़े भाई को मार कर सारी प्रापरटी चीनली सौटेली भाई का रोल खुब निभाया है तुमने अच्छा हुआ वकील साब कि आपने मौका पाकर मेरे बड़े भाई से प्रॉपर्टीज के सारे काखजात पस साइन करवा लिये थे ये तो सिर्प मेरा दिल ही जानता है इश्क हुआ मुझे इश्क हुआ मेरे यार से मुझे को इश्क हुआ मुझे इश्क हुआ मेरे यार से मुझे को इश्क हुआ निदूरी मेरा चेहन गया ये कैसे हुआ कैसे ये हुआ इश्क हुआ मुझे इश्क हुआ मेरे यार से मुझे को इश्क हुआ इश्क हुआ मुझे इश्क हुआ मेरे यार से मुझे को इश्क हुआ नी दूरी मेरा चेन गया ये कैसे हुआ कैसे ये हुआ इश्क हुआ मुझे इश्क हुआ एक प्राफ भी झाल कैसी मेरे दिल पे मस्ती सी छा रही है किसने ये मुझे को दिवाना कर दिया खुश्बू ये कैसी मेरे सासों से आ रही है फूलों से जैसे तामन को अबर दिया मुझे इश्क हुआ मुझे इश्क हुआ मेरे यार से मुझे को इश्क हुआ इश्क हुआ मुझे इश्क हुआ मेरे यार से मुझे को इश्क हुआ ये मौसम ये हवाएं सब मुझ से पूछते हैं बस दिना दिहुं को ये तुझ को क्या हुआ ये मौसम ये हवाएं सब मुझ से पूछते हैं बस दिना दिहुं को ये तुझ को क्या हुआ मैं कैसे ये बताओं क्या दिल को हो रहा है मैं तो न जानू जाने है ये खुदा इश्क हुआ मुझ इश्क हुआ मेरे यार से मुझ को इश्क हुआ नीद उड़ी मेरा चैन गया ये कैसे हुआ कैसे ये हुआ इश्क हुआ मुझ इश्क हुआ मेरे यार से मुझ को इश्क हुआ इश्क हुआ मुझे इश्क हुआ मेरे यार से मुझे तो इश्क हुआ जीखने की कोशिच बेकारे भी है कमबगत यह जहरी ऐसा है कि घले को चीर के रख लेता है सांस बंद होने से पहले आवास बंद हो जाती है हुआ अब अपने बड़े भाई अभिनास की सारी प्रापर्टी का इगलोता वारिज मैं हूँ मैं उसकी पत्नी उसके बड़े गुनगान गाती थी मेरा पती मेरा पती है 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 वे उसका पती खड़े मैं हाँ लेकिन अब जल्दी से लाश को जला देना चाहिए क्योंकि अगर तुम्हारे भावी ने शक जाहिर किया तो दुबारा पोस्टमार्टम भी हो सकता है और यह जरूरी नहीं कि पोस्टमार्टम वही डॉक्टर करेगा और उसी हॉस्पिटल में होगा इसके पहले कि मेरी भावी बड़े भाई की लास्ट पर क्लीम करें है कुझे चोटे भाई का फर्स अदा कर देना चाहिए यह के पहना दोक्टर हो की मॉडल कमान जी जू टाइल यू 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 स्टाइल प्रकेशियो च्छलिस पुट मॉर्निंग्स अपकी घर से तीन बार कॉल आ है और शाम को चार पजे शाम के साथ अपकी मीटिंग अबस्का दॉक्टर आप मुझे चेरे साना जरूर पैचान लेगे फोन पर बात हुई थी आपसे ऐसे विक्रम मलोत्रा नाम है मेरा तो आप यहां पर अपनी जान पैचान करवाने आए हैं जानता हूं आपको अच्छी तरह से जानता हूं कहिए मैं अपने भाई की डेड बॉड़ी लेने आया हूँ ताकि उसका अंत अपनी दाओं पर जानता हूं वो तो दिखी रहा है कानून के दलाल को अपना चमचा जो बना लिया है विक्रम सहाब जिसका शरीर 90% जल गया हो वो अपनी जलन बुझाने के लिए चीकता चिलाता है तब यह भूल जाता है कि चीकने चिलाने से जखम या जलन मिठती नहीं बल्कि और बढ़ती है उन्हें इसके साथ जो भी कुछ किया है ना उसके आग में यह जल रहा है देखो डॉक्टर वो बात अब कत्म हो चुकी है मेरी भावी दुखी है इसलिए मैं अपने भाईया की डेड बॉडी लेने आया हूं अर्गिस नहीं मेरे पती की बॉडी यहीं रहेगी इन्हें शक्यकिंग के पती अविनाश का कतल हुआ है इसलिए पूरी इंवेस्टिगेशन होने के बाद ही यहों की चिता को अगनी देंगे अरे उनकी तो नैच्रल डेथ हुई थी पुछी है डॉक्टर साब से इन्होंने उनका पोस्ट मॉटम हो तो सच्छा ही सामनी आजाए कि लोग जान जाएंगे कि बिना पोस्ट मॉटम किये मैंने रिपोर्ट बना देती और मैं फस जाओंगा और फिर मेरे रिपोटेशन का क्या होगा इतने सालों की इज़त मिट्टी में मिल जाए कि और फिर मुझे जेल भी हो सकती है ऐसा कुछ नहीं होगा मैं सिधात से बात करती हूं इसे साथ साब बता देती हूं कि गन पॉइंट पर जान की धमकी देख कर पोस्ट मॉटम रिपोर्ट तैयार करवाई है तेंशन क्यों लेते हो मैं हूँ ना तम्हारे साथ अच्छ आप जल्दी से अपना मुठी कर लो आ कर दो रहे, रहे, जब वहाँ, नहीं क्या हुआ? मैं हुँ भाई, डॉक्टर बत्रा तुम मुझे ऐसे देख रहो जैसे कोई भूत प्रेथ देख लिया हो नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है ऐसी कोई बात नहीं है तो भीर खामूश क्यू हो भाई? सब खेर यह तो है ना, इनी प्रब्लम? नहीं, नो प्रब्लम, मैं से दॉक्टर बत्रा, क्या आप इन बातों को मानते हैं? इन बातों को? वही जो आप अभी भी कह रहे थे, भूत, प्रेत, या फिर आत्मा तुम बनते हो? नहीं, मैं तो यहीं पूछ रहा था, यह बाते कहा तक सच्छे, बिंग प्लीज अरे हम दॉक्टर्स को तो यही सिखाया जाता है ना? यह बाते कहानी और किताबों तक ही सच्छोती हैं लेकिन सच को जुटलाय भी तो नहीं जा सकता यहाँ, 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 जिनकी गहरायों में अगर तुम जाओ तो लगेगा क्या आत्माओ का भी वजूद है तो यहीं कहुंगा, यहीं कोई शक्ती जरूर है, बस साइंस उसे कोई नाम नहीं दे सका और यह जरूरी नहीं कि अगर साइंस ने किसी बात को साबिद न किया हो, उस बात का वजूद नहीं दोक्र क्या आपने कभी किसी आत्मा को देखा है मैंने भगवान को भी तो नहीं देखा आपने denик, कि अखने टो पर शेखा कर दो कर दो कर दो डश्डिए के अखिए ठाई अखिए रे Будत वो वो ही लुग लगल ही लो लिए लुग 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 अमन दर्वाल से पे कोई दस्तक दे रहा है। तुम दर्वासा खोलते क्यों नहीं? नहीं, कोई नहीं बाहर, कोई नहीं है। कोई कैसे नहीं अमन, दस्तक साफ सुनाई दे रही है। मैंने कहाना बाहर कोई नहीं है। मैं खुच आके देखा। मैंने कहाना तुम नहीं जाओगी। नहीं खोलो नहीं दर्वासा। लेकिन तुम दर्वासा खोलने क्यों नहीं देते। आखिर बाहर है कौन। देखा, तस्तक बंदोगी। कोई नी था पार कोई नी था कोई नी था कमान बीप्स है सिर्फ है मैरम मैं आपका ड्राइवर नी लवर हूँ वोड़ा पपी शपी दो वोड़ा कले लग के हाय करो और अगर मैं इनकार कर तूँ तो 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 ठीक है यह बाइक यहां से नहीं हिलेगी हाँ क्यों क्यों फॉर दखेक यह बाइक अगर लगने से ही इस अग्सेलेटरान होता है अगल यह बाइक वह अगर तुड़ रभे यह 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 मेरी बाग को भूलना नी तौकर वर्ना पस्ताव आप पस्ताव के लागने हलो अभी तक घर नहीं आए इसी हो नहीं बहुत डल साउंड कर रहे हूं क्या बात है यहीं बस दिमाग भटक गया था अच्छा कब तक आओगे बस भी निकली रहा हूं हलो बने हाँ बने हाँ मेरी रूंस ये Washt भ कर दो च्छार कर चुछ अ, उरप walks प्राप मेर बाब कर दित 날 बेहाँ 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 क्या हुआ तो बें यह तुम कुछ बोल की नहीं रही हो निया लेओ तुम्हें अब आप कि अब आप आप बहुत तेज बुखार है लेकिन निया तो कभी बिमार नहीं परती अचानक किसे क्या हो गया पता नहीं माँ अचानक घबरात होने लगी शरीर कांपने लगा फिर क्या हुआ मुझे पता नहीं जब हो शाय तो पदा चला बुखार है गवरानी की जुरत नहीं है पापा चोटी सी बात है शाम तक फिवर उतर जाएगा जब अमन ने हमें फोन किया तो हम तो परेशान हो गए पर तुम्हें देखा तु जान में जान आई अब तो हस्ते बेटा अरे मामूली सी बात है चीर आप पर आप जऴ़े होगाई! मैं? मैं? ले हैंथ नया? सुछ कर ली उना पापा, यह दोक्टर बत रहा है, नमस्ति करें बत रहा है उप्राइड करी रुछ प्रेडुबान एपसके पूसके जो करन गहां दुटक प्रेडुबान प्रेड समेन जए प्रेडूर नेहां अग्राइज ठीसित बात दुटक प्रेडूर पाया है 7th January 2005 आमन्स वाइफ, पाइंस नेम्टर आमन्स वाइफ, नेहा, इस त्वेटी सिक्स. नेहा, मैं डॉक्टर बत्रा, भूली तो नहीं, याद है ना? नेहा? अगर भी है न नेहा, नेहा, मैं दॉक्तर बत्रा हुँ, इस नेहा भी है नेहा, याद रिए प्रॉक्टर बत्रा हुँ, प्रॉक्टर बत्रा, अगर कोई ऐसी बात है जो तुम् तुम अपने हस्बंड के साथ शेयर नहीं कर सकती, तो मुझे बता सकती हूगा। निया, निया सुन रही हो ना, निया। यह कोई ब्यक, बीमारी नहीं है, कोई, कोई बीमारी नहीं है यहाँ यह मेरी समझ में कुछ नहीं आ रहा था, ऽिसलिए मैंने आपको यहाँ बुला लिया। नहीं, इसका इलाज किसी डॉक्टर के पास नहीं है, इसके अंदर तो एक अलग शक्ती है, इसके आखें मौत की कहान ही सुना रही है, अमन, नेहा वो नहीं जो तुम समझ रहे हो, आप कहना कह चाते हैं, किसी आत्माने तुमारी पत्नी का शरीर उट लिया है, उसकी सूजबूच को अपने काभूर में कर लिया है, डॉक्टर क्या हमारा प्रोफिशन हमें इस बात की इजासत देता है, क्या हम इन बातों पर यकिन करें, और आज किस मॉडरन जमाने में जहा साइंस ने इतनी तरक् कर रुख जाता है, इसका मतलब यह नहीं कि उस सीमा के आगे कुछ भी नहीं है, उस सीमा के आगे, एक पूरी दुनिया है, एक ऐसे मिस्ट्री, जो इंसान अभी तक सौल नहीं कर पाया, देखो, मैं तुमारी बीवी के बारे में जो भी कह रहा हूँ, वो बिल्कुल सही है डॉक्टर, मेरी पत्नी को ठीक करनेगा कोई तो रास्ता होगा, मुझे किसी भी हलत में उसे ठीक करना है, प्लीज मुझे कोई रास्ता बताई, दॉक्टर, प्लीज अमन, इन राओं पर जो बटक जाते हैं न, सिर्फ गुदरत ही उने रास्ता दिखा सकती है, सिर्फ गुदरत तुम डॉक्टर होकर ऐसी बात ही करते हूँ पपा मैंने अपनी आखों से नेहा की बिगर्दी हलत देखी है इसलिए डॉक्टर बत्रा की बातों पर विश्वास कर रहा हूँ बेटे, अगर डॉक्टर बत्रा का यही कहना है कि नेहा किसी आत्मा की घेरे में आ गई है तो उसका कोई इलाज तो होगा वही तो मेरी समझ में नहीं आ रहा है कि मैं क्या करूँ यह सब मेरी गलती का नेतीजा है काश काश मैंने उन लोगों की बाते न मानी होती बेटे, जो बीट गया उसके बारे में सोचने से कोई फायता नहीं अब तो हमें यह सोचना है कि हम नेहा को कैसे ठीक करें आमन, भगवान के लिए कुछ करो कोई ना कोई इलाज निकालो नेहा की यहालत मुझसे देखे नहीं जाती सुमन, मुझसे देखे नहीं जाती सुमन, सुमन चेक, एंड मेट आप भार गये वकिल साब अरे भाही आपने चाली यह इसी चल दी मेरी हर चाल में एक नहीं अंदाज होता है वकिल साब अच्छा और हमारे हर अंदाज में नहीं चाल होती है वाँ बहुत हुआ उताओ ये पैसे अब मैं तुमारी धंकिया सुनकर अपनी जिंदगी नहीं कुछारूंगा तुम्हें जो करना था तुमने कर लिया जिवा इस बार में पोस्मार्टम करूंगा और सही रिपोर्ट बनाकर पोलिस के हवाले कर दूंगा जाहे कुछ भी हो जाए अरे तुम लोगों की वज़े से मेरा जीना हराम हो गया है अपने बार में क्यों सोचते हैं डाक्टर अपनी बीवी के बारे में सोचो मार दोस्ते ना मुझे अपनी फिकर है ना अपनी बीवी की लेकिन एक बात याद रखना अगर हमें कुछ हुआ तो तुम लोगों में से भी कोई नहीं बच पाएगा तुम सब जेल चले जाओग याद रखना यह तो गड़बड हो गई वकिल साब अगर इसने साही रिपोर्ट पोलिस को दे दी तो हम साब पास जाएंगे कुछ कीजिए अब एक ही तरीका बचा है मार्क से बौडी को गायब कर दो ना बौडी रहेगी ना पोस्ट मार्टेम होगा ना नई रिपोर्ट मौद मığın खोंग अब ऊब मतलब हमदोने अध्यम अज़म ने हैं मतलब हम दोनो नए स्टाफ हैं मौर्की चावी दे दी जह ज़ Chrism औरह बावजी मोर्ग के जाबी यसे कैसे देदू क्यों जी हम यह देड बॉडी जमा करना चाहते हैं जी बॉडी जमा करने के लिए थारे पाइठ डाक्टर की परीमिशन है के नहीं फिर तो बॉडी जमानी हो सकती है यह यह बात है के हमें भी बारा बजे के बाद मोर्ग का आप समझने की कोशिश कीजिए ना समझने की कोशिश तो मैं ना हुजी कि अपर कि अपर ना हुआ हुआ है झाल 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 हो और यॉरा हो, होगा। तीदी, आप ठीक हो गई, आपको होश आगया मैं करूँगा है लेकिन मुझे यहां क्यों रख है मैं जेहां से लेचलो मैं घर जाना चाहती हूं हाँ हाँ बैटी जरूर ले जाएंगे पहली तरी तब्यत तो समल जाए झाल हूं है यहां बिल्कुर ठीक हो गई है वो घर जाना चाहती है अमन यह सब क्या है मैं यहां क्या कर रहे हूं मुझे घर जाना है प्लीज यहां कि बाता साइब पता viens यहां को यहांक बाता से दिवल्स्टाव्ट! क्या भूल्स्टन जसे नहीं हे प्लिब्स बढ़े गुड़ता चुड़ता अगूते तेन हैं फिष्धादाते तेश पेलिए पुड़ता अए्दादा बटे आए पुड़ता अंप हुड़ता है अच्टा में। मैं। कि यह जब अंदर आया तुम कहां थे जब अधर अधर तुमने एसे अंदर जाने क्यों दिया अज तो वार बोई दूसरी नर्स तो वो वो कॉन जब वह वार बोई था जो जा में लाज जमा करनी है कि अधरोगा जी वो राइस्टर में एंट्रेवी उसने करी थी वो लोग कितले टाइम से काम करते हैं तो पतानी मैंने तो उन्हें उस दिन पहली बार देखा था पहली बार देखा था फिर भी ओने मौर्ग में जाने की जादे दे दी कैसी डूडी बाते हो तुम तुम्हें क उसके बाद क्या हुआ मैंने तेखा शिवा की लाश पड़ी है मेरी समझ में याय मैं क्या करूँ मुझे मुझे एक आहट सुनाई थी मैंने मुड़ के देखा तो अभी नाश जिन्दा सही सलामत में सामने एक खड़ा था वक्वास कर रही हो तुम मैं बिलकुल सच्छी कह पी तेखा हैललाव अविनास मश्क चुका है वो मर कर भी जिन्दा है हमने हमने उसके सथ एसा सुलुख किया है कि मौथ की दर्वासी को पार करकर हो वाबस आगया है हमसे हमसे इतनी मौत का बत्ला लेती चौप बेवकुफ जो खुद मर चुक THAT एक बेच जान लाश मिल और तू कहता है, तू कहता है, अजीज दरोगा, जीज बात तू समझने को इसके बात बताना चाहता हूं सिदार, इसमें इतना परिशान अन वाले क्या बात है? अजीब आत करती हो तूम, आमन ने जूटी पोस्माडम रिपोर्ट बना कर मुझरिमों का साथ दिया, कानून के खिलाफ काम किया, और तूम्हें एबात मामूली लगती है सिदार, बात समझने की कोशिश करो, जीजु ने जो कुछ भी किया, मजपूरी में किया अगर वो यह सब ना करते, तो नजाने वो लोग दीती के साथ क्या घर बेटते जजबात और रिष्टों के लिए कानून के किताब में कोई जगा नहीं, अगर मैं चाहूँ तो आमन के खिलाफ फॉरन आक्शन ले सकता हूँ मैं चानती हूँ, सिदाथ, तुम ऐसा नहीं करोगे, क्योंकि सच क्या है, यह तुम समझ रहे हो समझ रहो आर्ती, तभी तो खामोश हूँ, लेकिन एक बात कह देता हूँ, अगर मोजर्म जल्द पकड़े नहीं गए, तो मजबूरा मुझे अमन के खिलाफ कोई आक्शन लेना पड़ेगा, और उस वग मैं भूल जाऊँगा कि उसके साथ मेरा कोई रिष्टा है सिदात मैं सच कह रही हूँ, मैं ये शहर छोड़ की जाना चाहती हूँ, मुझे मेरा हिसा चाहिए क्यों डर गई? पुलिस को उस नर्स की तलाश है, जो उस रात मौर्ग में थी, वो और वोय मुझे अच्छी तुना पहचानता है, कभी भी कुछ भी हो सकता है अगर हम पुलिस से बज़ भी जाते हैं, तो अविनाश, अविनाश की आत्म हमें जंदा नहीं छोड़े की दिमाग खराब हो गया है तुमारा, कैसी बैकी बैकी बाते कर रही हो? अविनाश मर चुका है, समझी? मर चुका है अविनाश कौन मर चुका है? इंस्पेक्टर साब आप क्यों गलत वक पर आ गया नहीं ऐसी बात नहीं है कि ऐसे आना हुआ आपर इल्जाम है कि आपने गलत पोस्त मॉटम रिपोर्ट तयार करने के लिए डॉक्टर अमन को डराया और उनकी बीवी को मार डालने की धमकी दी कोई सबूत है तुमारे पास सबूत डॉक्टर अमन ने खुद मुझसे कहा है किसी के कहने से क्या होता है इंस्पेक्टर सबूत लाओ गवा पेश करो और उसके बाद जो भी कुछ कारवाई करनी है वो करो और अगर आपने मुझपर खामका इल्जाम लगाने की कोशिश की तो मैं अपर मानहानी का दावा ठोक सकता हूँ हाँ जानता हूँ हमारे या कानून ने बहुत छूट दे रखी है हर कुटे को भौकने की इजासत है इंस्पेक्टर यह मत भूलो कि मैं भी कानून वाला हूँ चिलाओ मत मैं तुम लोगों को यहां चितावली देने आया हूँ बिना मेरी इजाज़त तुम लोग यह शहर छोड़कर नहीं जा सकते और अगर जाने की कोशिश की तो यह क्या इस शहर के सारे काले कोट वाले मि काम तक मुझे मेरा हिस्सा पहुच जाना चाहिए वर्ना तुम जानते हो मैं क्या कर सकती हूँ पर जान जाना तुम पर जानाईा सकती हूँ कर दो आ के दो आ कि अ कर दो आ कि है buffalo कि ऐमिल्ग है Jetzt कि है दो आ मिल्ड़ खंट ढघ है आ तोड़ कॉब left कर दो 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 कर पर पर दोगा दोगे हैं अगारा दोगे हैं जो तुम्हें अपने क्या हालत पना ली है क्या होगी आए तुम्हें है तुम जल्दी से ठीक हो कर घर आजाओ, मैं बिल्कुल ठीक हूँ लेकिन अवन तुमने यह बहुत गलत किया, मुझे लाकर यहां रख तिया और कौन ख्याल रखता होगा तुम्हारा मुझे पता है तुम केलेस हो क्या करो क्या करने वाली जो घर पर नहीं है बस अब ज्यादा बाते मत बना मैं तुम्हारी एक नी सुनूगे मुझे घर ले चलो प्लीज सिधार्थ हलो सिधार्थेर लेला की मौत हो चुकी है वाट वक्त से पहले सट्या गए आप सिवाव लेला की मौत डरा दिया है आपको विक्रम सहाप जब मौत सर पर तांडाव करने लगती है न तो अच्छे-च्छे की फट जाती है मेरी बात मानिये उन दोनों को अविनाश नहीं मारा है सब गलत है जो खुद मरा हुआ दूसरों को क्या मारेगा मुझे लगता है किसी का सडंत है मैं डराने के लिए किसी की चाल है यही बात आपने लैला से कही थी मर गई न वह जी तरह हम दोनों का राम नाम सत्य होने वाला है क्या करें आपके साथ यह शहर छोड़के भाग जाओ भागने वालों मैंसे नहीं हूं मैं यह पूरी प्रॉपर्टी को पाने के लिए बहुत पापड़ में ले मैंने छोड़कर नहीं जाओंग आप सच कह रहे हैं तुम एसे नहीं जाएगा मर करी जाएगा साला मुझसे नहीं की हालत देखी नहीं चाथी जबसे उसकी ऐसी हालत हुई है उसे सिफ्फ दू बार होशाया है ब और ताज़ुब की बात ही है कि पहली बार जबirt उससे होशाया तो शिवा पजने और बां मिर्पा गए और जब दूसरी बार घुण्य याお होग या जब निया और्ट में मिनिटअ एक बचका कर 3 मिनिट हो न हो यह एक बचकर गया मिनिट एक हैंडी नयका की जिंदकी और अनुद को छोड़िया अविनाश के पीवी ही कर सकती है इस घर की किसमत में रोशनी कम और अंधेरा स्यादा लिखा हुआ है इसलिए अक्सर यहां पिछली चली जाती है आप लोगों की बातों को सुनकर मैं सिर्फ इतना कह सकती हूँ कलग पोस्त मॉटम रिपोर्ट बनाकर आप लोगों ने एक सोई हुई आत्मा को जगा दिया है जी हम आपको मतलब नहीं समझें वो इनसाफ लेकर रहेंगे बहुत सिद्धी थे वो जो कह दिया वो पथर की लकीर और जो कर दिया वो तक्तीर जीते जी उन्हें हार बर्दाश्ट नहीं हुई तो मरने के बाद कैसे होगी यह कैसी बाते कर रहे हैं यह सिर्फ बाते नहीं सचाई है जिसका सबूत इस घर के तैखाने में दफन है यह वही जगे है जहां अविनाश काली विद्याओं में सिद्धी प्राप्त करने की कोशिश किया करते थे यह जो काली विद्या यह नहीं है जी हां हर रात उजालों से दूर होकर वो अंधेरों में दूसरी दुनिया की अजीब भयानक सी चीखे मेरी नींदे उड़ा दिया करते थे अकसर इस बात को लेकर हम दोनों के बीच में जगड़े हो जाते थे ले प्रहीं जलेए ज। ऐसे आपको पवित्षा करना है यहां का वाता वड़न देखकर लगता है कि यह जगह मनूस है आतमाओं का वासे इस जगा का शुद्धी करण बहुत जरूरी है, तभी इन आत्मा उसे छुटकारा पाया जा सकता है, लेकिन महराज, या आत्मा उसे छुटकारा पाया जा सकता है, या इनका नाश हो सकता है, अवश्य, जब आत्मा और शरीर का मिलन होता है, तो उसे जीवन कहते हैं, और जब शरीर पूरी तरह नश्ट हो जाता है मतलब जब तक शरीर खत्म नहीं होता आत्मा को मुक्ते नहीं मिल सकती नहीं, कभी नहीं आत्मा और शरीर बरसों तक एक होकर रहते हैं इसी समय में शरीर को आत्मा से और आत्मा को शरीर से जो लगाव हो जाता है उस लगाव को खत्म करने के लिए शरीर का भस्म होना बहुत ज़रूरी है इसका मतलब यह हुआ कि अविनाश की आत्मा से चुटकारा पाने के लिए उसके शरीर को जलाना ज़रूरी है वो अविनाशी है हाँ मेरे पती है वो आप लोगों का अंदाजा बिल्कुल सही है लेकिन यह आप इतने यकीन के साथ कैसे कह रही है उनकी हरकते उनकी आखी उनकी बात करने का अंदास वह भी वह इसी तरह से उजह देख के चीकने चिलाने लगते थे बिल्कुल इसी तरह से मेरी पत्नी की जिंदगी बापके हाथ में है अगर आविनाश की आत्मा को मोक्ती मिल गई तो मेरी पत्नी बच जाएगी हाँ, और आविनाश को मुक्ती दिलाने के लिए हमें हमें उसकी चीता को जलाना ही होगा झाल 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 रखो प्लीच कर 嗎 झाल प्लीच को तुछ प्लीच को प्लीच को प्लीच को जाल ऑ ह Edition े हुआ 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 हु कि अगे अगे कि अगे कि अगे कि अगे कि अगे अलो मैं एड़ो के खुराना बोल रहा हूं मुझे तुमसे जरूरी काम पड़ गया है इसलिए मुझे तुमसे अभी इसी वक्त मिलना बहुत जरूरी है ऐसा कौन सा जरूरी काम आ गया है वकिल साहब जो आप सोवे होने का भी इत्जान नहीं कर सकते कुछ राज ऐसे होते विक्रम जो रात के अंधिरे में खोले जाते हैं मैं भी एक ऐसी राजपसे मर्दा उखाना चाहता हूं कहीं डरकर आप सेर छोड़के तो नहीं बाग रहा है वकिल साहब अब्राव नहीं विक्रम साहब अकेले नहीं तुम्हें भी अपने साथ लेकर जाओंगा अच्छा तो जल्दी आईए मैं आपका इंतिजार कर रहा हू आप से पहले पहुंचाओंगा अरे वा किल सबाब अभी तो अपना फोल किया था विक्रम तीन चीजे कभी भी कहीं भी पहुंच सकती है पुरी किस्मत बुरा वक्त और माउत ये क्या कह रहे हैं आप आजकल हम लोगों का बुरा वक्त चल रहा है ना ऐसी कोई बात नहीं ह चली आइए अंदर आइए अगा बंदी अमन ये एंबुलेस लेकर कहा जा रहे हो एक लाशिक अंदिम संस्कार करने अमन तुम्हे पता है कि ये केस अभिया धूरा है और वहां मेरी पत्नी की जिंदगी अधूरी है ये जुर्म है अगर अप्नी को बचाना जुर्म है अगर अप्ने को बचाना जुर्म है तो आज मैंardon विख्रम करके रहूंगा मैं तुम्हें ऐसा नहीं करने दूंगा एक मिनिट अमन इस पत्नी नहीं परमिशन दे दिया आप क्यों रोक रहें और मैं यह बात कैसे मालू अब आप खुद बात कर लिए जाना लेकि मुने तुम्हें आपको बादर समझता था लेकिन आप तो काय निकले शहर चोड़के बाग रहें जाना तो तुम्हें भी पड़ेगा विक्रम मैं नहीं जाओंगा और पर मेरे जीवन की रेका बहुत लंबी है वकिल साहब और पर मैं मौत से भी नहीं डरता विक्रम मौत किसके दर्वाजे पे कब दस्तक दे दे यह कोई नहीं चांद था यह आपने ठीक नहीं किया कल को अगर कुछ हो गया तो हम अपने सीने इसको क्या जाब देंगे उसकी नौबत ही नहीं आएगी तुम जीप निकालो लगता है आज होश खोदेने के मूर में आप ओश खोदेने के मूर में नहीं प्रा देने के मूर में क्या हुआ खोड़ गया नहीं अच्छे प्राइब लुए अच्छे इंसान को हर बुरी बला से बचा दिया इसे कभी अपने गले से मत उतारना हूं यह तुमारा अखरी पेग है इस पेग के बाद तुम शराब को छोड़ दोगे और शराब तुम्हें अब अविनाश की आत्मा इस चौकट को पार करके अंदर नहीं जासे अगर जाने की कोशिश भी करेगी तो ओम की शक्ति उसी जला की भस्म करतेगी और तुम शक्ति नहीं आप, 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 आप… ओम, सस्त शरीखा पूरखा, सस्ता सस्त पात, सबमी ग्वंग, सत पितवाहात श्राम। ऐसा लग रहा है जैसी एपैग, पेरे गले को चीरता हुआ गया है अईसा ही मेरे साथ भी हुआ था उम लोगों ने मुझे यही जहर दिया था ना तुम्हें यह नहीं हो सकता नहीं हो सकता अईसा हो गर्वाई को दोखा दिया अभी थोड़ी सी दॉलत के लिए अमन किता को अगनी दो ताकि इसके आत्मा को शांती में मैं भी बहुत कड़बादा बहुत चलन होती है ना जोटे उबर फिर सोच लो तुम कानून को अपने हाथ में ले रहे हो तो पहले कानून कहा था जब इसे मारा गया अब धीरे धीरे ये जहर अपना असर दिखाएगा और इस दुनिया से तेरा वजूद बिट जाएगा और इसे देले टेमिन लेखएगा साथ पर असर तक परिशती देल अपने लेखएगा आ गसर अपने ढ़े लेखएगा साथ साथ लेखएगगद साथ करें ने साथ क Markus Dis आयान भूम नहाणु स्पार से झुम से आख मुटों को दे आयान भूमूमूमूमू से अन्हातर सेखें दे आख मुटों सेखें करें देए हम हम झाइछ माईद खारे Snapchat हार फार! हार्भ! किंवाल दोले है विकरम चुट की मौत भी उसी जहर वी है यह उसी जहर से सलग की मौत होग ठी मेरे पती की आपफयर से अविनाश की मौत नर् incorpor के जुझ तशियों की बात है सिर्य यह वो जब इनसाफ करने पर आता है, तो इनसान कुछ समझ ली पाता है, बस, इनसाफ हो जाता है, अब ये केस भी उनी फाइलों में दफन हो जाएगा, जो उनसॉल रही है, येस, हारती, क्या करती हो, रास्ता चोड़ो, रास्ता चोड़ोंगी तो तुम मुझे फिर चोड़ के इसलिए आज तो रास्ता नहीं छोड़ोंगी, क्यों, आज क्या बातो हो भी, ये केस तो सॉर्फ हो गया, लेकिन एक केस भी बाकी है, क्या कौनसो केस, मेरा और तुम्हारा, अब और इंतजार नहीं होता, तो शादी क्यों नहीं कर लेती, किसे, किसे क्या, मैं हूना, हाहा हाहा, हाहा झाल कर दो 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 कर हादे! कर दो जो हों जो हो बार होगा कि अ ये दो हो जो होगा है कि अ हो होगा जो हो जो जढ़ आया होगा है